नमस्कार दोस्तों, Sher Singh Vlogs में आपका स्वागत है। मैं अपने बाइक जो है, जो मेरी बाइक तो राजदूत है, तो सभी भाइयों के पास में कोई भी बाइक हो और बाइक में कैसे पहचाने कि मेरी बाइक अच्छी एवरेज दे रही है, तो उसका क्या ट्रिक होता है, कैसे पहचान का तरीका होता है, तो उस चीज़ को मैं बताने वाला इस video में। मेरे पास तो राजदूत है, सेम प्रोसेस वही होती है, किसी भी कंपनी का जो बाइक होती है यही प्रोसेस होता है। बाइक से कौन सा ऐसा पार्ट्स है कि उसको निकालें और उससे पहचाने कि मेरी बाइक अच्छी एवरेज दे रही है, क्या कंडीशन में है, तो उसको चीज़ आज मैं बताऊंगा। चलते हैं, मेरे video में बने रहें और लाइक भी करें, comment भी करें, शेयर भी करें, सब्सक्राइब करें ना भूलें, बेल आइकन जरूर दबाएं। आगे चलते इसका काम देखते हैं कैसे होता है। जो ये Plug होता है, Plug का जो कैप होता है, कैप को हम लोग बाहर निकालेंगे और जो होता है Plug, Plug को हम स्क्रू ड्राइवर से जो है Plug का इसको हम निकाल लेते हैं। क्या तरीका होता है इसका पहचानने का मैं आज बता देता हूँ, क्योंकि सब लोग भाई मीटर का प्रयोग करते हैं, मीटर से देखते हैं कि मेरी बाइक कैसी एवरेज दे रही है। ये है मेरे पास बोस कंपनी का Plug है और आप लोग अच्छी तरह से देख लें, मेरा Plug का जो पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ सूख गया है। यदि आपकी बाइक अच्छी एवरेज दे रही है, कैसे पता होगा आपको, तो ये Plug का पॉइंट बराबर सूखा रहना चाहिए, एकदम सूखा रहना चाहिए। देखिए मेरा Plug जो है एकदम सूखा है, ये है एकदम सूख के टाइट हो गया है। यदि इसमें ऑयल टाइप का है, ऑयल चिपका चिपका है, भीगा भीगा है, तो आप समझे कि मेरी बाइक एवरेज नहीं दे रही है। यदि आपका Plug का पॉइंट टोटल पूर्ण रूप से सूख गया है तो समझ जाइए कि मेरी बाइक बहुत अच्छी एवरेज दे रही है, बहुत अच्छी कंडीशन में है। जिस भाई की बाइक यदि ज़्यादा धुआं देती है तो उसका यहाँ Plug पर ऑयल ज़्यादा रहेगा, भीगा भीगा रहेगा, क्योंकि जब ऑयल इंजन उठाती है तो यहाँ पर भीगा भीगा रहेगा, इसी के कारण Plug short करता है तो करंट सही नहीं आता है, करंट सही ना आने की वजह से बाइक स्टार्ट नहीं होती है, Plug short होता है बार बार, यही कारण होता है। जो बाइक जो धुआं उठाती है इंजन से, ऑयल उठाने के कारण Plug short हो जाता है, तो उसको बार बार चेंज करना पड़ता है। तो आप खुद देखें कि मेरा Plug कैसा है, सूखा है या गीला। सूखा रहेगा तो एवरेज सही देगी, गीला है तो एवरेज सही नहीं देगी, कम देगी। तो इस तरीका से आप लोग अपना बाइक का एवरेज चेक करें और उसका रिसोल्यूशन निकालें। तो मैं अपना Plug को खोल रखा हूँ, थोड़ा सा इसको हम साफ़ सफाई भी कर देते हैं, क्योंकि खोल रखा हूँ इस video में तो काम भी कर देते हैं। आप लोग ऐसा ब्रेक वायर रखें और इसी से आप लोग साफ़ कर दें। बस इसी गड्ढे में इसको दो तीन बार ऐसे हिलाना है, क्योंकि मेरा जो बाइक है अच्छी एवरेज देती है, पचपन की एवरेज देती है, तो इसके वजह से मेरा जो Plug है पहले से सूखा है और साफ़ भी है, तो मैंने खोला हूँ तो इसको थोड़ा सा साफ़ सफाई कर देता हूँ।
आप लोग के सामने मैं वीडियो में पूर्ण रूप से दिखाना चाहूँगा और ध्यान से देखें, जो है यही प्रोसेस है और इसी तरीके से चेक किया जाता है। मिस्त्री लोग ज़्यादा इसी तरह चेक करते हैं। बहुत लोग तो मीटर का प्रयोग करते हैं, स्पीड मीटर। ऑयल डालने के बाद, एक लीटर डालने के बाद लग लोग चला कर चेक करते हैं कि एक लीटर में कितना एवरेज दे रही है, कितना किलोमीटर जा रही है। तो मेरा सिद्धांत ये है, प्रैक्टिकल तरीका है और इसी तरह से साफ करें Plug को। बहुत आसान तरीका, आप लोग घर पे इसी तरह खाली समय में आप खुद काम करें, Mechanic बनने का प्रयास करें। एक बार फिर से दिखा देता हूँ, Plug को मैं पूर्ण रूप से अच्छी तरीके से साफ कर दिया हूँ और इसको मैं पुनः लगाऊंगा। फिर उसके बाद जो कैप है, Plug का कैप है, इसको उसी अवस्था में लगा देना है और बाइक का Plug लग के तैयार हो गया, चलने के लिए तैयार है। और इसी तरह आप लोग खुद काम करें और ख़ुद मेरे video से सीखें, कुछ आप लोग भी मुझे जानकारी दें। मेरा video में बने रहें, लाइक भी करें, comment भी करें, शेयर भी करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।